हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ आलू गोभी की सब्जी बिना लहसुन प्याज का। बिल्कुल भंडारे स्टाइल ये सब्जी बनके तैयार होगा। जैसे भंडारों में हलवाई बनाते हैं ना, वैसे बनाएंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये सब्जी बनके तैयार होगा और आसान सिंपल तरीका है इसे बनाने का। देखिएगा एक बार वीडियो को लास्ट तक, रेसिपी आपको पसंद आएगी। तो चलिए हम बनाते हैं सब्जी। सबसे पहले यहाँ पे गोभी साफ़ करके कट कर लिए हैं और साथ में चार आलू मीडियम साइज़ के बॉयल करके ले लिए हैं। आप चाहे तो कच्चा आलू भी डाल सकते हैं, पर बॉयल करके डालेंगे तो ग्रेवी बहुत अच्छा बनता है। और यहाँ पे गैस पे कढ़ाई चढ़ाए हैं, कढ़ाई में डाले हैं हम सरसों तेल और सबसे पहले इसमें हम डालेंगे गोभी। गोभी को ना अच्छे से हमें फ्राई करना है। तो तेल गरम हो गया है, पूरे गोभी को डाल दिए हैं और अच्छे से इसे पलटते हुए इसके साइड को चेंज करते हुए तब तक हम इसे भून लेंगे जब तक गोभी के ऊपर आपको एक ब्राउन सा लेयर दिखने ना लगे। और यहाँ पे गोभी हमारा 70-80% फ्राई हो चुका है। गोभी के ऊपर ब्राउन सा लेयर आपको दिख रहा होगा। यहाँ पे हम इसमें आलू डाल देंगे। तो बॉयल आलू है, इसे हम ऐसे ही हाथ से तोड़ के डाल रहे हैं, रफली तोड़ के डाल लेंगे। आप चाहे तो इसे कट करके भी डाल सकते हैं। पूरे आलू डाल देंगे और थोड़ी देर इसे हम गोभी के साथ भून लेंगे। तो गोभी के साथ इसे हम थोड़ी देर भून लेंगे और गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम रखिएगा। और यहाँ पे आलू हमारा बहुत अच्छे से भुना चुका है, आलू गोभी दोनों अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो हम इसे निकाल लिए हैं और सेम पैन में अब हमें मसाला तैयार करना है। तो सरसों तेल डाले हैं दो चम्मच और दो साबुत लाल मिर्ची तोड़ के डाल लिए हैं, एक तेज पत्ता कट करके डाल लेंगे और एक चम्मच यहाँ पे हम जीरा डालेंगे। थोड़ी देर इसे हम भून लेंगे और एक चौथाई चम्मच इसमें हम हींग डालेंगे। तो यहाँ पे दो ढाई चुटकी के करीब हम हींग डाल दिए हैं और अब इसमें हम डालेंगे सूखे मसाले। गैस को यहाँ पे बिल्कुल सिम रखिएगा। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाले हैं। कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है, इससे सब्जी तीखा नहीं होगा, बस बहुत सुंदर कलर आ जाएगा। कुछ सेकंड के लिए हम इसे भून लिए हैं और अब इसमें हम डालेंगे टमाटर। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को महीन चॉप करके डाल लिए हैं, साथ में थोड़ा सा पानी भी डाल दिए हैं और यहीं पे आप टेस्ट के अनुसार नमक डाल दीजिए। नमक डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए हम इसे कवर कर देंगे। कवर कर देने से टमाटर जल्दी पक जाता है, तो थोड़ी देर के लिए, एक डेढ़ मिनट के लिए आप इसे कवर कर दीजिए। और यहाँ पे टमाटर हमारा सॉफ्ट हो गया है और अब हम इसे भून लेंगे बिना कवर किए हुए। थोड़ा सा कसूरी मेथी ऐड कर लेंगे, अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर ऐड हो जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाले से तेल अलग दिखाई देने लगा है, मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुना चुका है। तो आलू गोभी यहाँ पे डाल दीजिए और आलू गोभी डाल के मसाले के साथ हम इसे थोड़ी देर भून लेंगे। तो थोड़ी देर आप मसाले के साथ भी आलू गोभी को भून लीजिए और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। और यहाँ पे आलू गोभी को हम भून लिए हैं मसाले के साथ, तो एक गिलास हम पानी डाल रहे हैं। आपको जैसा ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से पानी डाल लीजिए। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और तीन चार मिनट ढक के पका लेंगे। गोभी हमारा 50 परसेंट पहले से पका है और आलू बॉयल है तो पकने में टाइम नहीं लगेगा। तीन चार मिनट हम इसे ढक के पका लेंगे, फिर चेक करेंगे। तो यहाँ पे करीब चार मिनट हम ढक के पकाए हैं और चेक कर लेंगे। तो गोभी पूरी तरह से पक चुका है। अगर गोभी नहीं पका है तो आप इसे ढक के थोड़ी देर और पका लीजिए। पर यहाँ पे ये सब्ज़ी पूरी तरह से तैयार है, ग्रेवी भी गाढ़ी हो गई है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर और कटे हुए धनिया का पत्ता। अगर आपको पसंद है धनिया का पत्ता तो ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। गैस अभी हम बंद नहीं किए हैं। अच्छे से मिक्स करके कवर कर दीजिए और एक मिनट बाद गैस बंद करेंगे। तो यहाँ पे एक मिनट हो गया है, गैस बंद कर देंगे और अभी हम ढकन नहीं हटाएंगे, सब्जी को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। यहाँ पे थोड़ा सा सब्जी ठंडा हो गया है और आप देख सकते हैं ये कितना यमी दिख रहा है। बहुत ज़्यादा टेस्टी ये सब्जी बनके तैयार होता है। ग्रेवी भी बहुत गाढ़ी, बहुत टेस्टी बनता है। बिना लहसुन प्याज का आपको पता नहीं चलेगा कि हमने इसमें लहसुन प्याज नहीं डाला है। एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये सब्जी बनके तैयार होता है और बनाना भी आसान है। आपने देख लिया तो एक बार बनाइएगा और बताइएगा कैसा लगा मेरा ये रेसिपी। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का बटन प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बता दीजिएगा ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।